हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय माता दी। हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। और मैं आशा रानी आज शुगर वाले भाई बहनों के लिए बहुत ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आई हूँ। शुगर वालों को जिनकी आयु पचास से अधिक है, उन्हें और उनके परिवार वालों को किन किन सावधानियों की ज़रूरत है। जी हाँ दोस्तों, गर्मियों की अपेक्षा सर्दियों में शुगर वालों को ज़्यादा सावधानियाँ रखनी चाहिए। साथ ही उनके परिवार वालों को भी उनका ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि शुगर वालों को हाई बीपी की भी दिक्कत होती है। सर्दियों में रक्त धमनियों में रक्त का प्रभाव कम हो जाता है। जिन शुगर वालों की आयु 50 से अधिक है, उनको अपना विशेष ध्यान रखना चाहिए। मैं तो यह कहूँगी कि उनके परिवार वालों को उनका खास ध्यान रखना चाहिए, जिससे उन्हें कोई दिक्कत न हो। आज मैं कुछ सावधानियाँ बताऊँगी ताकि किस, किसी का भला हो सके और किसी का जीवन बच सके। उससे पहले आप सबको नववर्ष की बहुत बहुत बधाई। नववर्ष आप सबके लिए मंगलमय हो और माता रानी आप सबको स्वस्थ रखे। आप दोनों समय सैर करें और अपने खान पान का ध्यान रखें। आइए जानते हैं शुगर वालों को जिनकी आयु पचास से अधिक है, उन्हें और उनके परिवार वालों को सर्दियों में किन किन सावधानियों की ज़रूरत है। एक बात मैंने अपने जीवन में देखी है कि कुछ शुगर वाले जिन्हें बीपी की भी दिक्कत है, रात को कमरे में अकेले सोते हैं, यह बहुत ही खतरनाक है। क्योंकि रात को अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो आपके पास कोई ना कोई ज़रूर होना चाहिए ताकि वह आपको दवाई आदि दे सके, क्योंकि यह दिक्कत कह कर नहीं आती। मेरे भाई बहनों, मैंने तो यहाँ तक देखा है कि रात को अकेले सोया और दिक्कत हुई तो उठ ही नहीं सका। आप सभी से हाथ जोड़कर प्रार्थना करती हूँ कि अपने माता पिता को अकेला न सुलाएँ, उनके कमरे में उनके साथ कोई ना कोई अवश्य सोए, ताकि कोई भी दिक्कत हो तो समय रहते उन्हें देख सके। अगर हमारी माता या पिता को शुगर और हाई बीपी की दिक्कत है, हम उन्हें दवाइयाँ दिलवाते हैं और उनकी देखभाल भी अच्छे से करते हैं, परंतु वो रात को कमरे में अकेले सोते हैं। यह एक कल्चर भी बन गया है। क्या आपने कभी सोचा भी है कि रात को अगर उनको कोई दिक्कत हुई तो उनसे उठा भी नहीं जाएगा और उनको कौन देखेगा? कोई अनहोनी न हो, इसलिए किसी ना किसी को उनके पास अवश्य सोना चाहिए। दूसरी ज़रूरी बात, चाहे रात हो या दिन, जब भी शुगर वाले पानी पिए तो गुनगुना पानी ही पिए। उनके परिवार वालों को भी चाहिए कि उनके लिए किसी थर्मस आदि में गर्म पानी रखें। तीसरी ज़रूरी बात कि उनके कमरे में किसी हीटर आदि का बंदोबस्त ज़रूर करें। चौथी ज़रूरी बात, दिन की शुरुआत एक गिलास गर्म पानी से करें।
सबसे पहले एक गिलास गर्म पानी पिए, उसके 30 मिनट बाद एक गिलास हल्दी वाला पानी पिए या फिर नींबू वाला पानी या फिर ब्लैक कॉफ़ी लें। तमाम शुगर वालों के बच्चों से हाथ जोड़कर विनती करती हूँ कि अपने माता पिता का खास ध्यान रखें, क्योंकि सारे तीर्थ इनके चरणों में है, असली भगवान यही है। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो, लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल पर बने रहें। जय माता दोस्तों।